हेलो दोस्तों, Aanchal Terrace Garden में आपका स्वागत है। आज है जून की 21 तारीख। आज की वीडियो में मैं आपको गुलदाउदी की कटिंग्स लगाना दिखाऊंगी। एक दो व्यूअर्स हैं जिन्होंने मुझसे कहा था कि जब भी आप गुलदाउदी की कटिंग लगाएंगे तो हमको भी दिखाइएगा, ऐसा करके। तो सोचा मैंने आज चलो दो चार कटिंग लगा लिया जाए। और मौसम भी बढ़िया है, उससे पहले कुछ फ्लावर्स भी देख लीजिए। यहाँ पर पर्पल हिबिस्कस खिला हुआ है, कल दो फ्लावर खिल जाएंगे। ये भी बारिश के दिनों में बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है। और तीन प्लांट मैंने रेडी किए हैं पर्पल हिबिस्कस के कटिंग से। और इधर भी देखिए सारे प्लांट्स बहुत खुश हैं क्योंकि आज अच्छे से बारिश हुई और परसों भी हमारे यहाँ अच्छी बारिश हो गई थी। अडेनियम का कलर ये देखिए पहली बार खिला है। दो तीन बार इसमें कलियां लगी थी लेकिन वो खिल नहीं पा रही थी, बहुत तेज़ गर्मी के कारण झड़ जाती थी। और आज खिला हुआ है, इसका कलर शेड काफ़ी अच्छा है। और ये देखिए इसका भी कलर वही निकल के आएगा ऐसा लग रहा है मुझे। चार प्लांट मैंने स्नेहा जी से ख़रीदा था ऑनलाइन ढाई ढाई सौ रुपये में, तो चार में से दो का सेम कलर निकलेगा ऐसा मुझे लग रहा है। और ये देखिए ये मेरा अडेनियम देसी वाला, इसके फ्लावर देखिए कितना सुंदर लग रहा है अभी। और जैसे ही इनको बारिश का पानी मिला है इनमें फ्लावरिंग भी शुरू हो गई है अडेनियम में। मई में अच्छे से फ्लावरिंग किए थे, उसके बाद जैसे ही जून आया तो जून में इतनी तेज़ गर्मी पड़ी हमारे यहाँ, जिसके चलते फ्लावर्स कम हो गए थे। और यहाँ पर देखिए अपराजिता में भी फूल खिले हैं। ये भी मानसून सीजन में बहुत हैवी क्वांटिटी में फ्लावरिंग करता है। वैसे तो ये परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट है, बारह महीने इसमें फूल आते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा मानसून सीजन में इसमें फ्लावरिंग होती है। और यहाँ मोगरा देख रहे हैं, मोगरा में भी कंटिन्यू फ्लावर्स आ रहे हैं। इसकी खुशबू बहुत ही अच्छा लगता है मुझे, बहुत पसंद है। टिकोमा में तो पूरे गर्मी भर फ्लावरिंग चल रही है। सिर्फ ठंड के मौसम में टिकोमा बूश जो है वो फ्लावरिंग नहीं देता, कम कर देता है और कोई कोई नहीं भी देता। बाकी रेनी सीजन और समर सीजन में इसमें ज़बरदस्त फ्लावरिंग चलती है। वैसे ही अलमंडा बुश है, अलमंडा बुश भी रेनी और समर सीजन में बहुत हैवी क्वांटिटी में फ्लावरिंग करता है। बहुत सारे फ्लावर्स झड़ भी गए हैं बारिश की वजह से। यहाँ पर आपने जीनिया देखा, ड्रॉफ वैरायटी, जीनिया का प्लांट भी बहुत अच्छा फ्लावर्स दे रहा है अभी। यूफोरबिया मिली है यहाँ।
और विनका है, अपने आप सीड से तैयार हुए हैं, मेरे गार्डन में उगते रहते हैं। हाइब्रिड विनका मैं नहीं लेती, पहले ख़रीदती थी लेकिन वो चलते नहीं हैं, ख़राब हो जाते हैं जल्दी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जीनिया ड्रॉफ को। और इधर भी देखिए टिकोमा है, तीन चार कलर शेड में फ्लावर्स गिरे हुए आपको दिख रहे होंगे पानी की वजह से, बारिश की वजह से। ये देखिए जीनिया कितना सुंदर लग रहा है। और ये वही है पर्पल हिबिस्कस, एक पॉट यहाँ पर भी है और एक बोरी में रखा हुआ है। देखिए चार प्लांट मैंने बचाया हुआ है गुलदाउदी के, इसमें अच्छे से अभी ग्रोथ नहीं हो रही है। और ये पांचवा प्लांट है, इसका कलर शेड मैं मेंशन करूँगी, बहुत सुंदर कलर शेड है इसका। तो इसी की कटिंग मैं लगाऊँगी आज। एक कटिंग तो मैंने तीन चार दिन पहले ही लगा लिया था इसका, उसका भी मैं दिखाऊँगी अपडेट। और आज मैं इससे दो तीन कटिंग और निकालूँगी। तो आज बारिश हो रही है हल्की हल्की हमारे यहाँ सुबह, और अभी भी मौसम बढ़िया है। तो दो कटिंग मैं निकालूँगी इसका और उसके बाद इसको ग्रोथ करने के लिए छोड़ दूँगी। जैसे ही इसमें फिर से नई ग्रोथ शुरू होगी मैं फिर से इसकी कटिंग निकाल लूँगी। तो देखिए दो कटिंग मैंने निकाल लिया है और एकदम सिंपल तरीके से मैं कटिंग्स लगाती हूँ। आप चाहें तो प्योर सैंड में भी इसकी कटिंग लगा सकते हैं। प्योर सैंड में लगाएंगे तो उसका रिजल्ट भी काफ़ी अच्छा मिलता है। और कोई भी रूटिंग हार्मोन नहीं लगा रही हूँ मैं। हालांकि मेरे पास एलोवेरा का प्लांट है, आप चाहे तो एलोवेरा जेल इसके नीचे पोर्शन में लगाकर कटिंग लगा सकते हैं। तो नीचे के पत्तों को हटाना है, इस तरह से आप धीरे धीरे करके तोड़ दीजिए नीचे के पत्तों को, और ऊपर के भी बड़े बड़े जो पत्ते हैं उनको हटा दीजिए। और वेस्ट में मैं लगा रही हूँ, ये देखिए ये डिस्पोजल ग्लास है, घर में पड़ा हुआ था तो उसी में मैं लगाऊंगी। और ये देखिए यहाँ पर पुरानी मिट्टी है, ये गमले की सुखाया था मैंने और छान कर वापस से गमले में भर दिया था, क्योंकि अंदर बोरे में भरने से अच्छा है कि मैं गमले में ही इसको भर दूं, ऐसा सोच के मैंने इसमें भर दिया था। कोई खाद वगैरह नहीं है इसमें अभी फ़िलहाल। और सैंड पहले से ही मिला हुआ है मिट्टी में, तो सैंड मैं नहीं मिला रही हूँ। और इसी में मैं कटिंग्स लगाऊंगी, दो कटिंग। ये देखिए इस तरह से भर लेना है। उसके बाद आप होल बना लीजिए, चाहे तो ऐसे ही गड़ा सकते हैं और होल बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। मैं ऐसे ही गड़ा रही हूँ। होल बना के आप इसको डाल दीजिए मिट्टी में। ये देखिए तीन चार नोड एरिया को अच्छे से डाल दीजिए और अच्छे से प्रेस कर दीजिए। उसके बाद इसको आपको रखना है, बिल्कुल सेडी प्लेस पे नहीं रखना है। मैं जहाँ पर रखूँगी वो भी देख लीजिएगा, अभी मैं रखूँगी। और वहाँ पर मेरे और भी बहुत सारे कटिंग्स रखे हुए हैं।
दिखाती हूँ मैं आपको। कैलन कोई की कटिंग मैंने लगाई थी अभी दो तीन दिन पहले ही तो उसको भी मैंने यहाँ पर ला के रखा हुआ है। इनको छन छन के सनलाइट यहाँ पर मिल जाती है और बारिश का पानी भी यहाँ पर इनको मिल जाता है। ये देखिए, तीन चार दिन पहले मैंने लगाई थी ये कटिंग। ये देखिए फ्रेंड्स, ये भी अभी तक अच्छा है, इसका कुछ सूखा वगैरह नहीं है। और ये गुलाब की कटिंग मैंने लगाई थी, ये भी दो तीन दिन हुआ है, यहाँ पर देख सकते हैं। तो गुलाब की कटिंग चल जाएगी तो अच्छी बात है। मेरे नीचे पोर्च में लगा हुआ है ये वाला गुलाब, अच्छा बड़ा साइज का रेड कलर का फ्लावर आता है। तो एकदम सिंपल तरीके से आप भी अपने गार्डन में गुलदाउदी के प्लांट्स बचे हुए हैं तो उनसे आप कटिंग्स लगा लीजिए। तो यही दिखाना था। मिलते हैं। Happy gardening.